Everyone, welcome back to my new video. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ पनीर लबाबदार की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़ेदार है खाने में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस पनीर लबाबदार को बनाना।
इसे बनाने के लिए हम ले लेंगे एक पैन, उसे हम रखेंगे अपने कुकटॉप के ऊपर। जब हमारा पैन अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें हम लगभग दो चम्मच के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ बटर भी ऐड कर सकते हैं, घी भी ऐड कर सकते हैं। जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें हम ज़ीरा और लाल मिर्च का तड़का लगाएँगे। ऊपर से एक से डेढ़ प्याज को हम इस तरीके से कट करके और उसे हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, हम प्याज डाल के उसे अच्छे से फ्राई करेंगे। एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से भूनना है। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर। तो दो मिनट भूनने के बाद जब हमारा प्याज जो है वो हल्का भुन जाए तो हम उसमें ऐड कर देंगे टमाटर। ऊपर से आठ से दस कलियाँ हम लहसुन की डालेंगे, कुछ टुकड़े अदरक के डाल करके इन्हें भी हम साथ में अच्छे से सौते करेंगे। तो करीब हमें तीन से चार मिनट इन सबको सौते करना है। ऊपर से हम इनमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। और ये देखिए, ये है धनिए की डंडी। तो धनिए की डंडी से स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो मैंने कुछ धनिए की डंठल को अच्छे से साफ़ करके उसमें ऐड कर दिया है। दस से बारह काजू के टुकड़े ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, मैंने 10 से 12 काजू हैं जिसको मैंने टुकड़े कर लिए हैं और उसे इसमें ट्रांसफ़र कर दिया। इससे जब हमारी ग्रेवी बनेगी तो वो बहुत ही अच्छी क्रीमी टेक्सचर बनेगा उसका। तो बस इन सबको ऐड करके एक से दो मिनट तक अच्छे से भूनना है। ऊपर से इसमें हम ऐड कर देंगे खरबूजे की गिरी। तो ये देखिए, खरबूजे की गिरी ऐड कर दी है मैंने। पाँच से छः छोटी वाली इलायची ऐड कर देंगे और ऊपर से एक तेज पत्ता ऐड कर देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट भूनना है। मतलब कुल मिला के हमें इसे पाँच से छः मिनट भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे पानी और पानी हम इतना ही ऐड करेंगे कि हमारी सब्जियाँ जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। पानी ऐड करके इसे अच्छे से ढक करके हमें सात से आठ मिनट अच्छे से कुक कर लेना है या तब तक कुक करना है जब तक जब तक हमारी जो सब्जियाँ हैं वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो बस इसे इस तरीके से कवर कर दीजिए और कवर करके इसे मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से हमें कुक कर लेना है। तो ये देखिए, हमारी सब्जियाँ जो है वो सॉफ्ट होनी शुरू हो गई है। तो बस इस स्टेज पे हम अपने फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस ग्रेवी को हम करेंगे ठंडा। ठंडा करने के बाद हमें इसका फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। हमें लेनी है पनीर। तो इस तरीके से मैंने पनीर ले लिया है। अब आप जिस शेप में चाहें पनीर को कट कर सकते हैं। मैं स्क्वायर शेप में कट करी हूँ, डाइस के शेप में कट करूँगी। तो आप जिस शेप में भी चाहें पनीर को कट कर सकते हैं। इस रेसिपी के लिए। तो मैंने इस तरीके से पनीर को ले लिया और इस तरीके से डाइस के शेप में सारे पनीर को कट कर दूँगी। तो ये देखिए, बस इस तरीके से स्क्वायर शेप में हमें अपने पनीर को कट कर लिया है। आप जिस शेप में भी चाहें अपने पनीर को कट कर सकते हैं और इसमें आप ऐड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने लिया है एक पैन, उसमें मैं दो चम्मच के करीब ऑयल ऐड करूँगी। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपने पनीर, जो हमने पनीर कट किए थे उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। उसे अच्छे से टॉस करेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले इसमें हम ऐड कर देंगे रेड चिली पाउडर। तो ये देखिए, ऊपर से मैंने स्प्रिंकल कर दिए हैं रेड चिली पाउडर को। ऊपर से इसमें हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर और आप चाहें तो हल्का सा इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से टॉस करते हुए एक से दो मिनट ही पकाना है ताकि हमारे पनीर के ऊपर हल्की सी कोटिंग आ जाए। जब हम इसे ग्रेवी के अंदर डालें तो पनीर टूटे नहीं। बस कुछ इसी तरीके से इसे बना कर लेना है। तीन से चार मिनट तक अपने पनीर को अच्छे से टॉस कर लेंगे ताकि उसके चारों तरफ एक अच्छी सी कोटिंग आ जाए, ताकि जब हम इसे ग्रेवी में डालें तो ये टूटे नहीं। बस हमारी पनीर जो है वो ग्रेवी में जाने के लिए तैयार है। तो बस इसे अब हम साइड में रखेंगे और हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट स्टेप हम सेम पैन में दो चम्मच के करीब ऑयल ऐड करेंगे। आप बटर या घी भी ऐड कर सकते हैं। इसमें हम एक छोटा चम्मच ज़ीरे का डालेंगे और साथ के साथ इसमें हम एक प्याज के बारीक कटे हुए टुकड़े डाल देंगे। इसे दो से तीन मिनट तक हमें अच्छे से सौते करना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से सौते हो जाए तो इसमें हम कुछ पाउडर फॉर्म के मसाले ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने जो ग्रेवी बनाई उसमें हमने कोई भी मसाला ऐड नहीं किया। तो सबसे पहले मैं रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने रेड चिली पाउडर ऐड कर दिया, हल्दी पाउडर ऐड कर दिया। ऊपर से हम इसमें ऐड करेंगे धनिया का पाउडर। तो ये देखिए, मैंने धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। अब इन सबको हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि इन मसालों का जो कच्चापन है वो निकल जाए। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी ताकि हमारे मसाले जो हैं वो अच्छे से भून जाएँ। तो मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी के लगभग हाफ ग्लास के करीब पानी ऐड कर दीजिए और इसे अच्छे से पकने दीजिए ताकि हमारे सारे मसालों के जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए। तो बस इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनेंगे और जब पानी सूखने लगे तो ये देखिए हमारा जो ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो चुका। अब इस स्टेज पे इसमें हम ऐड करेंगे शिमला मिर्च। कुछ लोग बड़े साइज़ के शिमला मिर्च ऐड करते हैं, मैंने इसे बारीक कट करके इसमें ऐड कर दिया है। बस इस शिमला मिर्च को भी हमें एक से दो मिनट के लिए इसी सेम ग्रेवी के साथ अच्छे से भून लेना है।
तो ये देखिए, मैंने ग्रेवी के साथ ही शिमला मिर्च को अच्छे से भून दिया है। अब इस सेम स्टेज पे हमने जो ग्रेवी बना के तैयार की थी, काजू का ग्रेवी का जो मिक्सचर पीस करके तैयार किया था, उसे इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर बन के आया है हमारी ग्रेवी का, क्योंकि उसमें हमने काजू ऐड किया था, उसमें हमने खरबूजे की गिरी ऐड करी थी। तो इस वजह से वजह से हमें जो अपने पनीर लबाबदार को क्रीमी टेक्सचर चाहिए होगा, वो काजू और खरबूजे की गिरी की वजह से मिल जाती है। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी कितनी सुपर सॉफ्ट और सुपर टेस्टी बन के तैयार हुई। इसमें थोड़ा सा हम चीनी ऐड करेंगे, लगभग आधे चम्मच के करीब चीनी ऐड कीजिए ताकि ताकि वो तीखेपन को अच्छे से बैलेंस कर सके। बस इसी तरह से इसे चलाते हुए हमें अच्छे से पकाना है दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें अपने पनीर को ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैंने पनीर को ऐड कर दिया है। ऊपर से हम ऊपर से हम इस तरीके से ग्रेट करके पनीर भी डालेंगे। इसे जिस तरीके से रेस्टोरेंट वाले डालते हैं, बस उस तरीके से ग्रेट करके हम पनीर ऊपर से ऐड करेंगे। और पनीर के बाद हम इसमें हरे कटे हुए धनिया से इसे गार्निश करेंगे। तो बस कुछ फ्रेश धनिया से इसे अच्छे से गार्निश कर दीजिए और ऊपर से हम इसे, ऊपर से हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम। तो फ्रेश क्रीम से इसे बिल्कुल गार्निश कीजिए, उससे इसमें बहुत अच्छी रिचनेस आती है और खाने में ये लाजवाब लगता है। तो बस इस तरीके से फ्रेश क्रीम से इसे अच्छे से गार्निश कीजिए और ये देखिए हमारा पनीर लबाबदार जो है वो बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। आप चाहें तो इसे लंच में सर्व कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे डिनर में सर्व कर सकते हैं। आप इसे नान के साथ सर्व कीजिए, आप इसके चपाती के साथ सर्व कीजिए। ये ये बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इसे इंजॉय कीजिए। सुपर टेस्टी और सुपर यमी पनीर लबाबदार के इस मज़ेदार रेसिपी को। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस तरह के नए नए वीडियो के साथ मैं फिर आती रहूँगी। तब तक के लिए take care and bye bye.